हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने techno Spark गो 2024 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपनी मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को अपना recover कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन की डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को अपना दो तरीकों से recover कर सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को recover कर सकते हैं, और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करके आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को recover कर सकते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को recover कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं अपने मोबाइल फोन के ना यहाँ पे गैलरी को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। मोबाइल फोन की गैलरी में देखिए मेरे पास एक ये फोटो है, ठीक है। इस फोटो को आप ध्यान से देख लीजिए। इस फोटो को पहले मैं डिलीट करूंगा, इसके बाद मैं आपको इसे recover करके दिखाता हूँ। देखिए इस फोटो को पहले मैं यहाँ से इस तरीके से इसे डिलीट कर देता हूँ। ये मैंने डिलीट कर दिया फोटो, ठीक है। अब देखिए इस डिलीट हो चुकी फोटो को recover करने के लिए आपको करना क्या है, आपकी जो फोन की गैलरी है ना, आपको इसमें नीचे की साइड ये लाइब्रेरी का ऑप्शन होता है, लाइब्रेरी पे टैप करना है, आपका ये पेज आएगा। इसमें देखिए ऊपर की साइड चौथे नंबर पे ट्रैश का ऑप्शन है, ट्रैश पे टैप करना है, आपका ये ट्रैश का पेज आएगा। ट्रैश का पेज एक तरीके से डिलीट वाला पेज होता है। आप अपने फोन की गैलरी में जितनी भी फोटो या वीडियो आप डिलीट करते हैं ना, सारी की सारी यहाँ पे जमा हो जाती है। आप देख सकते हैं जो फोटो मैंने डिलीट किया था वो भी यहाँ पे आ चुकी है। अब देखिए इस फोटो को recover करने के लिए आपको करना क्या है कि आपको इसे उंगली से दबा के रखना है, आपका राइट टिक लग जाएगा। इसके बाद आपको नीचे ब्लू कलर में रिस्टोर का ऑप्शन टैप करना है, आपका ये पेज आएगा, इसमें रिस्टोर पे दोबारा टैप करना है। आपका ये फोटो जो होगा ना ये recover हो जाएगा, आपकी फोन की गैलरी में वापस चला जाएगा। हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं एक बार, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये देख, देख सकते हैं आप कि हमारा जो फोटो है ना, ये फोटो हमारा वापस आ चुका है, recover हो चुका है, अपनी जगह पे वापस आ चुका है। तो इस तरीके से आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को recover कर सकते हैं। लेकिन <clears throat> इसमें भी एक लिमिट होती है कि आप डिलीट करने के बाद जो है फोटो या वीडियो को आप recover कितने दिनों के अंदर कर पाएंगे, लिमिट होती है। मैं आपको लिमिट समझाता हूँ। देखिए दोस्तों, इसे समझने के लिए आपको है ना ट्रैश वाले पेज में वापसी जाना पड़ेगा। और देखिए लिमिट यहाँ पे ना इस वाले पेज में दो जगह पे लिखी हुई है। देखिए दूसरी लाइन में लिखा हुआ है सिक्सटी डेज, यानी कि साठ दिनों के अंदर आप जो है डिलीट वाली फोटो को यहाँ से recover कर सकते हैं। और देखिए आखिरी लाइन में लिखा हुआ है थर्टी डेज, यानी कि तीस दिनों के अंदर भी आप जो है यहाँ से डिलीट वाली फोटो को recover कर सकते हैं। लेकिन ये साठ दिन की लिमिट और ये तीस दिन की लिमिट, ये दोनों अलग अलग तरीके से काम करती है। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। देखिए यहाँ पर आपको ध्यान से सुनना होगा। देखिए यहाँ पर राइट साइड के टॉप पर ये जो आपका ये प्रोफाइल पिक्चर होती है ना, प्रोफाइल पिक्चर पे टैप करना है, आपका जो है ना ये पेज आता है। इसमें देखिए ये बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की ना बैकअप सेटिंग को ये पहले से बंद कर रखा है यहाँ पे, ठीक है। तो आप ये नीचे देख सकते हैं ऑप्शन है टर्न ऑन बैकअप, ठीक है। ये जो ऑन का बटन है ना इसके ठीक नीचे, ये ऑन का बटन टैप करके अगर आप इस बैकअप सेटिंग को चालू कर देते हैं, चालू करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे ना तो वो फोटो आपकी इस ट्रैश वाले पेज में साठ दिनों तक पड़ी रहेगी। बैकअप सेटिंग चालू करने के बाद कोई भी फोटो डिलीट करेंगे तो वो यहाँ पर वो आपकी साठ दिनों तक पड़ी रहेगी। साठ दिनों के अंदर आप उसे recover कर सकते कर सकते हैं। साठ दिन में recover नहीं किया तो साठ दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट डिलीट हो जाएगी, ठीक है ना। और देखिए यहाँ पर जो है ये बैकअप सेटिंग अगर आप बंद कर देंगे, बंद करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे तो वो फोटो आपकी जो है ना इस ट्रैश वाले पेज में तीस दिनों तक पड़ी रहेगी, ठीक है। तीस दिन के अंदर आप उसे रिकवर कर सकते हैं। तीस दिन में रिकवर नहीं किया तो तीस दिन बाद जो ऑटोमेटिक परमानेंट यहाँ से डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया ये साठ दिन और ये तीस दिन की लिमिट कैसे काम करती है। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो अपने मोबाइल फोन की सेटिंग के जरिए ही डिलीट हो चुकी फोटो या वीडियो को रिकवर कर सकते हैं, ठीक है ना।